जो कानून दर्म के अधार पर देट्स को बाटते जो उत्री नीज का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा मेरे प्यारे देश वाक्यों, हमारे देश में सुप्रीम कोड ने बार बार इनिफर्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अने एक बार आदेश दिये है क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिश सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सच्च में तो एक प्रकार का कॉम्यूनल सिविल कोड है बेदभाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब सम्मिदान के 75 वर्ष मना रहे हैं और सम्विदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए इसकी सुप्रिम कॉर्ट भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्विदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और मैं मानता हूं इस गंबीर विशेप्रदेश में चर्च हो और कोई अपने विचारों को लेकर क्या आए और उन कानूनों को जो कानून दर्म के अधार पर डेट्स को बाटते जो उत्य नीच का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्म के अधार पर जो बेदबाव हो रहे हैं शामान ने नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति मेलेगी सुआप मेरी इचिनस